कार्तिक मास महातम में कथा अध्याय साथ नारजी ने कहा हे राजन कार्तिक मास में व्रत करने वालों के नियमों को भी मैं शंगशेप में बतलाता हूं उसे आप सुनिए व्रति को सब परकार के अमिश्मास उरद राई खटाई तथा नशीली वस्तूओं का त्याग कर देना चाहिए व्रति को दूसरे का अनग्रहन नहीं करना चाहिए किसी से द्वेश नहीं करना चाहिए और तीर्थ के अतिरिक्त अन्य कोई यात्रा नहीं करनी चाहिए देवता, वेद, ब्रहमन, गाय, व्रति, नारी, राजा तथा गुरुजनों की निंदा भी नहीं करनी चाहि किसी की चुगली या निंदा भी नहीं करनी चाहिए, किसी भी जीव का मास नहीं चुना चाहिए, पान, कथा, चुना, निम्भू, मसूर, बासी या जूटे अनकाभी परियोग नहीं करना चाहिए, गाय, बकरी तथा भैस की अतरेक्त अन्य किसी पशु का दूद नहीं पीना चाहिए, कासे के पात्र में रखा हुआ पंच गव्य, बहुत चोटे घड़े का पानी तथा केवल अपने लिए ही पका हुआ अन परियोग करना चाहिए, कार्तिक महा का व्रत करने वाले मनुश्य को सद्याव ब्रह्मचरिय का पालन करना चाहिए, उसे धर्ती पर सोना चाहिए और दिन के चोथे पहर में केवल एक बार पत्तल में भोजन करना चाहिए, व्रती कार्तिक महा में केवल नरक चतूर्ती जिसे छोटी दिवाली भी कहा जाता है के ही दिन शरीर में तेल लगा सकता है, कार्तिक महा में व्रत करने वाले मनुश्य को सिंगाडा, प्याज, मठा, गाजर, मूली, काशिफल, लौकी, तर्बूज, इन वस्तूओं का परियोग बिलकुल नहीं करना चाहिए, रजसुला, चांडाल, पापी, मलेच, पतीत, व्रतहीन, ब्राह्मन दोही और नास्तिकों से बाचित नहीं करनी चाहिए, भगवान विश्नु को प्रसन करने के लिए अपनी शक्तिकी अनुसार चांद्रदायन आधिका उवरत करना चाहिए, और उपरिक्त नियमों का पालन करना चाहिए, व्रती को प्रतीपदा को कुमहंडा, दित्या को कठल, तृत्या को तरुनेस्त्री, चतूर्ती को मुली, पंचमी को बेल, शष्टी को तर्भूज, सप्तमी को आवला, अश्टमी को नारियल, नवमी को मुली, दसमी को लौकी, एकादसी को पर्वल, द्वादसी को बेर, त जतुर्दसी को गाजर तथा पूर्णिमा को शाक का प्रियोग नहीं करना चाहिए, रविवार को आवला का प्रियोग नहीं करना चाहिए, कार्तिक महा में व्रत करने वाला मनुश्य यदि इन शाकों में से किसी शाक का सेवन करना चाहे तो पहले ब्रामन को देख कर ग्रहन क यहीं विधान माग मा के व्रत के लिए भी है देव उत्थोनी एकादर्शी में पहले कही गई विधी की अनुसार निर्त्य, जागरण, गायन, वादन, आदि करना चाहिए इसको विधी पूर्वक करने वाले मनुश्य को देख कर यमदूत ऐसे भाग जाते हैं जैसे सिहें की गरजना से हाथी भाग जाते हैं कार्तिक माहा का व्रत शवी व्रतों में श्रेष्ट है इसकी अतिरिक्त जितने भी व्रत यग्य है वह हजारों की संख्या में किये जाने पर भी इसके तुलना नहीं कर सकते क्योकि यग्य करने वाले मनुश्य को सिधा बैकुंड की उसी परकार कार्तिक महा का वरत करने वाले की रक्षा भगवान विश्णु की आग्या से इंद्रादी देवता करते हैं। ब्रह्मा जी भी असमर्थ हैं वरत सभी पापों को नश्ट करने वाला पुत्र पोत्र परदान करने वाला और धन धान्य की व्रदी करने वाला है। झाल से पूछकर महा की वद्या एंद्रादी का भड़ और अतुर अपी लाला ऑ्नने वाला और पाम भी लाला हैं। झाल झाल